नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं सभी का एक बार फिर से अपने YouTube चैनल rarefacts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे द्रौपदी मुर्मू जी के बारे में। जी हां दोस्तों, द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बन चुकी हैं और इन्होंने 25 जुलाई 2022 से अपना कार्यभार संभाल लिया है। दोस्तों, द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं और दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी है। इससे पहले Pratibha Patil जी भारत की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में रह चुकी है। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को उड़ीसा के मयूरभंज जिले के बैदोपोसी गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम बिरिंची नारायण टुडू है। द्रौपदी मुर्मू के दादा और पिता उनके गांव के प्रधान भी रहे हैं। एक पिछड़े क्षेत्र में और एक आदिवासी परिवार में पैदा होने के बावजूद उनके परिवार के सदस्य शिक्षित थे और गांव में उनका अच्छा स्थान था। द्रौपदी मुर्मू एक शिक्षक भी रही है, लेकिन बाद में द्रौपदी मुर्मू ने राजनीति में कदम रखा। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में द्रौपदी मुर्मू ने Rairangpur नगर पंचायत के पार्षद चुनाव में जीत हासिल कर अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी। द्रौपदी मुर्मू ने बीजेपी के अनुसूचित जनजाति मोर्चा के उपाध्यक्ष और आदिवासी मोर्चा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की सदस्य के रूप में अपना कार्यभार संभाला। उन्होंने वाणिज्य और परिवहन और मत्स्य पालन और पशु संसाधन विकास के लिए स्वतंत्र प्रभार के साथ राज्य मंत्री के रूप में कार्य किया। इसके अलावा वह 2000 से 2004 तक चार साल तक विधायक भी रही हैं। विधायक बनने के बाद उन्हें उनके जबरदस्त काम के लिए नीलकंठ पुरस्कार मिला और उन्हें पार्टी के सर्वश्रेष्ठ कार्यकर्ता और विधायक के रूप में चित्रित किया गया। राष्ट्रपति बनने वाली द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली आदिवासी महिला हैं। द्रौपदी मुर्मू झारखंड राज्य में राज्यपाल बनने वाली पहली आदिवासी महिला भी रह चुकी है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।